हाई फ्रेंड्स गुड अफ्टनून मैं हूँ आशी सर और आप देख रहे हैं टॉप 10 क्लासे तो हम लोग जो है पिसले वीडियो में बहुत कुछ पढ़े हैं और बहुत सारी चीजे बहुत सारा वीडियो अपलोडेड है थोड़ा सा आप लोगों का काम क्या है कि आप क्योंगें प्राइब में जाएब रहा हैं तो अपने आपको बदलने की कोशिस करो जब रीडिंग करना शुरू कि आपका पूरा कंसेंट्रेशन आपके स्टडी पर होना चाहिए आपके पढ़ाई पर होना चेह हैं वेन फोकस्ट अन यह पर आका then you can do something otherwise it will always run unnecessary always think of that for what you are and what are you reading and what are you learning for क्या सीख रहे हैं क्या पढ़ रहे हैं आप इस चीज पर जब फोकस करेंगे तो बहतर कर पाएंगे आप लोग सुनते हैं देखते हैं लेकिन आप उस पर कोई माइंड नहीं कर पाते हैं मैंने आपको पिछले वीडियो में भी कहा था कि अगर आप पढ़े रहे हैं तो देखिए वीडियो को देखने के बाद आप मुझे भी इंफॉर्म किजे कि आप उसको एक कमेंट बॉक्स में थोड़े सा रिप्लाई किजे हमें भी तो पता जेले कि आप पढ़े भी रहे हैं वीडियो को देख भी रहे हैं या फिर किवल ऐसे ही अप्लोड़ेट किया जा रहा है आपको मेहनत करना है आपको कुछ आगे बढ़ना है तो जस्त कम बिथ मी और ट्राइट वीडियो को आपके लिए तयार है तो आपको भी हमारे साथ चलना पड़ेगा अगर आपको मेहनत करना है तो जस्त कम बिथ मी और ट्राइट अठेट क्वार्बना है तो जस्त कम बिथ मी अंड़ाइउ सू आप प्राइड ऑ्रम फि συνाप अफ यह जस्तू जस्तितंत हू इन तो आइक मेंच इन बीड तो नोंत इन गोंब उर जतला अगे अज तरели उह औ थोड़ा थोड़ा ही पढ़ो लेकिन पढ़ने की प्रक्रिया पढ़ने होनी चाहिए पढ़ने की प्रक्रिया पढ़ने होनी चाहिए जो भी आप पढ़ रहे हो आपको समझ में आ रहा है तो भी आपका रियक्शन आना चाहिए कि I have got well in this videos are in this videos and if you are not sure about that just think of another videos अगर आप उस पर sure नहीं है तो उस videos के बारे में सोचो कि how can we sure about that things so think and do definitely you will get success अगर आप उसको सोचोगे देखोगे और यूज करोगे तो definitely आप कर सकते हो और अगर आप नहीं करते हो तो फिर it will be just like a time past video for you and guys it's my surety that if you are going to pass your time then definitely time will pass you अगर आप time को पास करेंगे तो time definitely आपको पास कर जाएगा इसलिए बहतर है कि आप time pass ना करके अपने time को useful बनाए उपयोगी बनाए because time is precious for us time is everything for us सब कुछ है मारे पास समय है तो सब कुछ है समय नहीं हो तो कुछ भी नहीं है because we have got that if we have lost money we have lost nothing but if we have passed our time then everything is going to be passed okay so now today we will start our class without wasting time the class is going to be start today okay guys today we will read for the sake of for the sake of का मतलब क्या होता है के वास्ते जैसे कभी कभी क्या होता है कि we are just going to do something and our parents are going to band कहते प्लीज पापा for the sake of for the sake of my study मेरे पढ़ाई के वास्ते मुझे अकेला छोड़ दीजे या भगवान के वास्ते उसे छोड़ दो कोई कोई मार रहा हो किसी को आप देखते हैं कि उसको कोई बुई तरह से पीट रहा है तो के यार भगवान के वास्ते छोड़ दो मर जाएगा तो के वास्ते का आप मुझे परिशान मत करो ओके कैंस क्या हो गया भगवान के वास्ते आप युद्व हो जा रहे हैं भगवान के वास्ते की बात हो रही है तो सबसे पहले हम क्या कर लेते हैं for the sake of for the sake of God for the sake of God भगवान के वास्ते जिसका वास्ता दिया जा रहा है मुझे को लिख लेते है for the sake of God क्या करना है आपको आप मुझे परिशान मत करो this is imperative sentence negative sentence imperative का negative बन रहा है तो don't you don't don't क्या करेंगे आप worry me, disturb me, puzzle me ठीक है, you don't worry me ठीक है, now guys just mind about that worry को कुछ लोग क्या करेंगे कि चिंता में लेंगे कि चिंतीत मत करो नहीं guys, worry का मतलब सिर्फ चिंता ही नहीं होता है यदि एक ही word का कई अलग-अलग means निकलेंगे तो sentence के sense के according अपना place बदलते रहते हैं यहां पर आप वरी को देख करके परिशान मत ओएगा, वरी का मतलब भी परिशानी होता है ठीक है, जैसे धन के वास्ते उसने अपराध किया थीक है, धन के वास्ते उसने अपराध किया तो किस चीज के वास्ते कर रहा है भी है धन के वास्ते, तो धन के वास्ते के English क्या हो जाएगी for the sake of for the sake of किसी इसके धन के वास्ते for the sake of money या wealth, दोनों लिख सकते हैं आप money से पैसे से related हो जाएगा wealth से मतलब धन से related हो जाएगा तो आप चाहे wealth लिखिए या फिर money लिखिए दोनों में से किसी एक को यूज कर सकते हैं ठीक है, for the sake of wealth क्या करना है आपको उसने अपराद किया तो he, क्या होता है अपराद करने का crime, ठीक है अपराद का crime होता है न तो करने के इंगलिस do होता है do का second form, did he did crime ठीक है, for the sake of for the sake of wealth he did crime, next one more एक और देख लीजिए उसके बाद मैं आपको कुछ exercise देता हूँ, आप लोग खुद से किजेगा और करने के बाद just think of that, whatever exercise will be provided here, you have to translate it, make a practice and after that, you have to send all that things in your comment box अब आपको मैं comment box में काम करके देने के लिए दूँगा, comment box आप में कुछ नहीं reply करते न, तो जो exercise आपको दिये जाएंगे, आप उसे solve किजिए और उसे comment box में translate करके आप भेजेंगे, पता लगना चाहिए कि now you are reading, you are getting changed something तो now जैसे पैसे के वास्ते दोस्ती मत तोड़ो okay guys, पैसे के वास्ते दोस्ती मत तोड़ो तो पैसे के वास्ते आ रहा है, तो क्या हो जाएगा for the sake of for the sake of क्या, पैसा, पैसे के इंगलिश क्या होती है money, for the sake of money क्या करना है, don't break relation yeah, don't break friendship don't break friendship, for the sake of money, don't break friendship is that clear guys, तो now just do something, another exercise for yourself, अब मैं आपको कुछ exercise दे रहा हूँ, आप उसको वीडियो को पोज करियेगा रोकियेगा, रोक करके आप sentence को लिखिये, translate किजे फिर आप comment box में उसका translation आप डालेंगे जरूर, I hope कि आप इसको करेंगे, क्योंकि exercise is a must for you, तो नोट कर लिजे कुछ sentence, जैसे पैसे के वास्ते उसने चोरी किया पैसे के वास्ते उसने चोरी किया, next sentence पानी के वास्ते, पानी के वास्ते वा धर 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 भटक रहा है भिखारी धन के वास्ते मंदिर के सामने भीक मांगता है भिखारी पैसे के वास्ते मंदिर के सामने भीक मांगता है नेश्लिके पुजारी भगवान के वास्ते मंदिर में फूल चढ़ाता है मा बच्चे की लंबी उम्र के वास्ते ब्रत रखती है पिता जी सम्मान के वास्ते सामाजिक कारे करते हैं परिश्रमी छात्र अच्छे अंक प्राप्त करने के वास्ते मेहनत करते हैं इस टाइब आप सेंटेंस केन बी क्रेटेड बाई यू गाईज कुछ सेंटेंस मैंने बोल दिया है कुछ सेंटेंस आप स्वैंस से बनाईए और सेंटेंस को ट्रांसलेट कीजिए अगर आप एक्साइब नहीं होंगे अप खुछ से उस पर इगर नहीं होंगे आप याद रखिएगा कि अगर आपको कोई सुझाओ दे रहा है या सला दे रहा है तो उसका दो ही ऑप्सन हो सकता है या तो उसने अपनी लाइफ में आपसे ज्यादा गलती किया है और उस गलती का परेडाम जहल चुका है इस पर आपको एवाइड कर रहा है आपको पहले से वार्न कर रहा है कि भिया ऐसी गलती मत करना नहीं तो आपको भी उस तरह से जहलना पड़ सकता है या तो उसकी संगत आपसे कहीं ज्यादा बड़े लोगों में रही है जिनके पास जीवन का अच्छा खासा तजुर्वा होता है तो आपको मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगा कि along with the time try to use your best value otherwise the time will waste you definitely अगर आप समय को सही से उपयोग नहीं करेंगे तो समय आपका दूरपयोग 100% कर देगा तो आपके पास पच्टाने के अलावा कुछ भी नहीं बचेगा तो with that hope you will never waste your time so for that we will meet in next videos since then goodbye and take care of yourself that's all thank you